दोस्तों जहां एक तरफ समंदर में शार्क के पास जाने की कोई हिम्मत तक नहीं करता, वहीं ये मचली तो सीधा शार्क के मूँ में घुश जाती है, पर आखिर क्यों ये मचली अपने आपको ही मौद के मूँ में डाल देती है, आईए जानते हैं, दरसल दोस्तों इस मचली इसे कुछ नहीं करती, क्या आप जानते हैं कि साल 2015 से ही फिल्म के फेमस कैरेक्टर गौडजिला को अधिकारिक तोर पर जापान की नागरिकता दी गई है, वैसे किंग कॉंग और गौडजिला में से आपका फेवरेट कौन है कमेंट करके जरूर बताना